Hello friends, welcome to our YouTube channel learn with NH. आज के शानदार वीडियो के अंदर हम दोस्तों राजस्थान के आंतरिक अपवाह तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। ये एक बहुत ही शानदार टॉपिक है जहाँ से एग्जाम में सवाल जरूर पूछा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आज हम पढ़ने वाले हैं। राजस्थान के आंतरिक अपवाह तंत्र को आज हम 15 से 20 मिनट में कंप्लीट कर लेंगे दोस्तों। जो भी विद्यार्थी आने वाले एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, patwar exam, video exam, R S exam, pashu parichar exam, वो इन वीडियोज़ को ज़रूर देखिए, आपको यहाँ से काफ़ी ज़्यादा फायदा होने वाला है दोस्तों। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। आंतरिक अपवाह तंत्र की जो नदियाँ होती है दोस्तों, उनके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन हम ले लेते हैं। ऐसी नदियाँ जो विलुप्त हो जाती है या किसी भी सागर या महासागर में नहीं मिलती है, वो आंतरिक अपवाह तंत्र कहलाता है। ये आपको ध्यान रखना है। यानी कि ऐसी नदियाँ जो किसी भी सागर या महासागर में नहीं मिलती है, आंतरिक अपवाह तंत्र के अंतर्गत आती है, ये आपको ध्यान रखना है। अब सबसे पहले हम यहाँ पर घग्गर नदी के बारे में पढ़ेंगे दोस्तों। घग्गर नदी से रिलेटेड सवाल काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। घग्गर नदी का जो उद्गम होता है दोस्तों, वो शिवालिक पहाड़ी हिमाचल प्रदेश से होता है। ये आपको ध्यान रखना है। कहाँ से होता है? शिवालिक पहाड़ी हिमाचल प्रदेश से होता है। ये आप देख सकते हो, घग्गर नदी का उद्गम शिवालिक पहाड़ी हिमाचल प्रदेश से होता है। और फिर ये हनुमानगढ़ आते हुए तलवाड़ा झील बनाती है। ये आपको ध्यान रखना है। यानी तलवाड़ा झील जो है दोस्तों, ये आपकी घग्गर नदी बनाती है और ये आपकी कहाँ पर स्थित है? हनुमानगढ़ में स्थित है। इसके किनारे आपका भटनेर दुर्ग हनुमानगढ़ भी स्थित है, श्री गंगानगर स्थित है, अनूपगढ़ स्थित है और पाकिस्तान स्थित है। यानी कि इसका अपवाह क्षेत्र क्या हो जाएगा? हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, अनूपगढ़ और पाकिस्तान हो जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। तो घग्गर नदी का उद्गम जो है वो शिवालिक पहाड़ी हिमाचल प्रदेश से होता है। ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। तलवाड़ा झील आपकी कहाँ पर स्थित है? तो ये आपकी हनुमानगढ़ में स्थित है। ये सवाल भी आपका काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर तलवाड़ा झील की बात हो रही है, ठीक है। तलवाड़ा नामक स्थान जो है वो अलग है दोस्तों। तलवाड़ा नामक स्थान आपका बांसवाड़ा में भी स्थित है, वहाँ पर त्रिपुरा सुंदरी माता का मंदिर स्थित है। ये आपकी तलवाड़ा झील है, ये आपको ध्यान रखना है। और भटनेर दुर्ग आपका हनुमानगढ़ में स्थित है। अब इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल है वो हम देख लेते हैं दोस्तों। ये राज्य में प्रवेश कहाँ से करती है? तो दोस्तों एक गाँव तलवाड़ा तहसील टिब्बी हनुमानगढ़ से प्रवेश करती है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके किनारे दोस्तों कौन कौन सी सभ्यताएं विकसित हुई है? तो कालीबंगा सभ्यता, पीलीबंगा सभ्यता और रंगमहल सभ्यता, ये तीनों सभ्यताएं जो है दोस्तों ये घग्गर नदी के किनारे विकसित हुई है, ये आपको ध्यान रखना है। कालीबंगा सभ्यता आपकी हनुमानगढ़ में स्थित है और रंगमहल सभ्यता जो है दोस्तों ये भी आपकी कहाँ पर स्थित है? ये भी आपकी हनुमानगढ़ में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछी जाती है। इसका उद्गम कहाँ से होता है? जैसा कि मैंने आपको बताया, शिवालिक पहाड़ी हिमाचल प्रदेश से इसका उद्गम होता है। राज्य में प्रवेश टिब्बी तहसील तलवाड़ा हनुमानगढ़ से करती है। किनारे आपकी कालीबंगा, पीलीबंगा, रंगमहल हो जाएगी। इस नदी के प्रवाह क्षेत्र को हनुमानगढ़ में नाली या नट कहते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। नाली या नट जो है ये किसको कहा जाता है? तो नाली या नट जो है दोस्तों ये आपके घग्गर नदी के अपवाह क्षेत्र को कहा जाता है हनुमानगढ़ के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है। बग्गी या काटी भी इसे कहा जाता है।
तो दोस्तों घग्गर नदी का जो अपवाह क्षेत्र है उसे बग्गी या काटी या नाली या नट कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। आपको किसी भी फॉर्मेट में दिया जा सकता है, नाली, नट, बग्गी, काटी। जब हमने दोस्तों लूनी नदी के बारे में पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था लूनी नदी का जो अपवाह क्षेत्र है उसे क्या कहा जाता है, उसे थली के नाम से जाना जाता है। लूनी नदी के उत्तरी अपवाह क्षेत्र को थली के नाम से जाना जाता है। और अगर आपसे पूछा जाए पूर्वी अपवाह क्षेत्र को लूनी नदी के किस नाम से जाना जाता है, तो इसे दोस्तों काला भूरा डूंगर के नाम से जाना जाता है। तो ये सवाल एग्जाम में पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। लूनी नदी का अपवाह क्षेत्र थली कहलाता है आपका उत्तरी अपवाह क्षेत्र, और पूर्वी अपवाह क्षेत्र जो है वो काला भूरा डूंगर कहलाता है। जबकि घग्गर नदी का अपवाह क्षेत्र जो है ये नाली या नट कहलाता है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, पाकिस्तान में इसके अपवाह क्षेत्र को क्या कहा जाता है, तो पाकिस्तान के अंदर इसके अपवाह क्षेत्र को हकरा कहा जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो हकरा जो है ये घग्गर नदी का अपवाह क्षेत्र है जो कि पाकिस्तान में कहलाता है। घग्गर नदी के कुछ उपनाम है जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि घग्गर नदी को सरस्वती नदी भी कहा जाता है, मृत नदी के नाम से भी जाना जाता है, पूर्व का शोक नदी भी इसे कहा जाता है, देशवती नदी कहा जाता है, और इसे सोतर नदी या इसे सोता नदी भी कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये नाम एग्जाम में पूछे जाते हैं, सरस्वती, मृत नदी, पूर्व का शोक नदी, देशवती या सोता नदी इसे कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, राज्य की एकमात्र नदी है जिसका उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। तो ऐसी कौन सी नदी है जिसका उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है, तो ये आपकी कौन सी हो जाएगी, घग्गर नदी हो जाएगी। और यह एक अंतर्राष्ट्रीय नदी है, भारत की आंतरिक अपवाह तंत्र की सबसे लंबी नदी हो जाएगी। तो अगर आपसे पूछा जाए भारत की आंतरिक अपवाह तंत्र की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो घग्गर नदी हो जाएगी। इस नदी के किनारे हरियाणा में ओटू झील वो बनावली सभ्यता का विकास हुआ, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों। घग्गर नदी के किनारे ही हरियाणा में ओटू झील, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ओटू झील और बनावली सभ्यता का विकास हुआ है, ठीक है। और कालीबंगा, पीलीबंगा, रंगमहल का विकास राजस्थान में हुआ है घग्गर नदी के किनारे, और हरियाणा में ओटू झील और बनावली सभ्यता का विकास हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों घग्गर कमेटी जो है इसका गठन कब किया गया था, ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो घग्गर कमेटी का गठन जो है दोस्तों ये उन्नीस सौ अड़सठ में किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये R S M S S B के द्वारा एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्योंकि R S M S S B जो है ये आपके सन ज़्यादा पूछती है। तो घग्गर कमेटी का गठन जो है ये उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए दोस्तों कांतली नदी, कांतली नदी जो है ये भी आपके आंतरिक अपवाह तंत्र का भाग है। इसका उद्गम कहाँ से होता है, तो खंडेला पहाड़ी सीकर से होता है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर ये आपके नीम का थाना और झुंझुनू में इसका अपवाह क्षेत्र हो जाएगा। और नीम का थाना झुंझुनू में जो इसका अपवाह क्षेत्र है दोस्तों, इसे किस नाम से जाना जाता है, इसे तोरावाटी के नाम से जाना जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। कांतली नदी के प्रवाह क्षेत्र को सीकर और नीम का थाना में तोरावटी कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। नीम का थाना में आपकी गणेश्वर सभ्यता है दोस्तों, कांतली नदी के किनारे स्थित है, जिसे ताम्रयुगीन सभ्यताओं की जननी कहा जाता है या ताम्रज नदी भी कहा जाता है। और सुनारी सभ्यता जो है ये भी आपकी कहाँ पर हो जाएगी, नीम का थाना में हो जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
यह राजस्थान की पूर्णतः आंतरिक अपवाह तंत्र की सबसे लंबी नदी है। तो अगर आपसे पूछा जाए पूर्णतः आंतरिक अपवाह तंत्र की सबसे लंबी नदी राजस्थान में कौन सी है, तो ये आपकी कौन सी हो जाएगी? कांतली नदी हो जाएगी। तो सवाल को ध्यान से पढ़ना है, फिर आंसर करना है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए पूर्णतः आंतरिक अपवाह तंत्र की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो कांतली हो जाएगी, नहीं तो आप क्या आंसर करेंगे? घग्गर आंसर करेंगे, ठीक है। आगे देखिए काकनी नदी। काकनी नदी जो है दोस्तों, इसे काकने के नाम से भी जाना जाता है और मसूरदी नदी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, मसूरदी नदी के नाम से किसे जाना जाता है, तो काकनी नदी को जाना जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये राजस्थान की सबसे छोटी नदी है। अगर आपसे पूछा जाए राजस्थान की सबसे छोटी नदी कौन सी है, तो आपकी मसूरदी नदी या काकनी नदी हो जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है। इसका उद्गम कहाँ से होता है दोस्तों, तो कोटरी पहाड़ी जैसलमेर से इसका उद्गम होता है, यानी कि इसका अपवाह क्षेत्र कहाँ हो जाएगा? जैसलमेर में हो जाएगा, ठीक है। और इसके ही किनारे दोस्तों आपकी भुज झील बनी हुई है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो भुज झील कहाँ पर हो जाएगी? आपकी जैसलमेर में हो जाएगी और ये आपकी काकनी नदी के किनारे बनी हुई है, ठीक है। और इसका संगम कहाँ पर होता है, तो मीठा की खाड़ी जैसलमेर में होता है, ये आपको ध्यान रखना है। यानी कि यहाँ पर तीन बातें ध्यान रखनी है। राजस्थान की सबसे छोटी नदी है, इसे मसूरदी नदी के नाम से जाना जाता है और भुज झील जो है ये इसके किनारे जैसलमेर में बनी हुई है, ठीक है। और इसका उद्गम कहाँ से होता है, तो कोटरी पहाड़ी जैसलमेर से इसका उद्गम होता है, ये एग्जाम में पूछा जाता है। आगे देखिए रूपारेल नदी। रूपारेल नदी जो है दोस्तों ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो आपको ये ध्यान रखनी दोस्तों, इसे लसावरी, इसे लसावरी या वराह नदी के नाम से भी जाना जाता है। लसावरी या वराह नदी के नाम से किसे जाना जाता है, तो ये आपकी रूपारेल नदी को जाना जाता है। ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। लसावरी या वराह नदी के नाम से रूपारेल नदी को जाना जाता है। इसका उद्गम कहाँ से होता है, तो इसका उद्गम उदयनाथ पहाड़ी अलवर से होता है और ये आपकी डीग और भरतपुर में अपना प्रवाह तंत्र रखती है, ये आपको ध्यान रखना है। सीकरी बांध जो बना हुआ है दोस्तों, ये आपकी रूपारेल नदी पर बना हुआ है डीग में, ये आपको ध्यान रखना है। तो इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है। सीकरी बांध जो है ये आपका कहाँ पर बना हुआ है, डीग में बना हुआ है। कौन सी नदी पर बना हुआ है, रूपारेल नदी पर बना हुआ है। और एक आपकी नौ सभ्यता है दोस्तों, जो कि कहाँ पर स्थित है, भरतपुर में स्थित है। नौ सभ्यता आपकी भरतपुर में स्थित है, रूपारेल नदी के किनारे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो रूपारेल नदी के किनारे आपकी नौ सभ्यता स्थित है भरतपुर में। और इसका संगम जो होता है वो कहाँ पर होता है, मोती झील में होता है। और मोती झील जो है दोस्तों, इसे भरतपुर की जीवन रेखा कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर तीन चार बातें आपको ध्यान रखनी है। उदयनाथ पहाड़ी अलवर से इसका उद्गम होता है, इसे लसावरी या वराह नदी के नाम से जाना जाता है। सीकरी बांध डीग में बना हुआ है। नौ सभ्यता भरतपुर रूपारेल नदी के किनारे बसी हुई है। और मोती झील जो है दोस्तों, यह आपकी भरतपुर की जीवन रेखा कहलाती है। इसका निर्माण कौन सी नदी के द्वारा किया जाता है, तो रूपारेल नदी के द्वारा मोती झील का निर्माण किया जाता है। और मोती झील से रिलेटेड एक सवाल एग्जाम में पूछा जाता है, मोती झील में हरित शैवाल के द्वारा नाइट्रोजन युक्त खाद बनाई जाती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, मोती झील में से हरित शैवाल के द्वारा नाइट्रोजन युक्त खाद बनाई जाती है। तो ये सवाल काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो ये आपको ध्यान रखना है। नाइट्रोजन युक्त खाद कौन सी झील में बनाई जाती है, तो मोती झील में बनाई जाती है। आगे देखिए रूपनगढ़ नदी।
रूपनगढ़ नदी का उद्गम कहाँ से होता है दोस्तों? रूपनगढ़ नदी का उद्गम नसीराबाद पहाड़ी अजमेर से होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके किनारे निम्बार्क संप्रदाय पीठ सलेमाबाद किशनगढ़ अजमेर में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। तो निम्बार्क संप्रदाय की जो पीठ है सलेमाबाद अजमेर में, तो वो आपकी कौन सी नदी के किनारे हो जाएगी? रूपनगढ़ नदी के किनारे हो जाएगी, ठीक है। जयपुर ग्रामीण इसका अपवाह क्षेत्र हो जाएगा और इसका संगम कहाँ पर होता है? तो सांभर झील में होता है। सांभर झील में चार नदियों का संगम होता है, जो कि इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछी जाती है, तो उनके बारे में अभी हम देखेंगे। तो रूपनगढ़ नदी का उद्गम कहाँ से होता है? अजमेर से होता है, नसीराबाद पहाड़ी अजमेर से। और निम्बार्क संप्रदाय की जो पीठ है सलेमाबाद अजमेर में, वो आपकी रूपनगढ़ नदी के किनारे बसी हुई है और इसका संगम कहाँ पर होता है? सांभर झील में होता है। अगली देखिए दोस्तों साबी नदी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। साबी नदी का उद्गम सेवर पहाड़ी कोटपुतली से होता है, ये आपको ध्यान रखना है। सेवर पहाड़ी जयपुर से साबी नदी का उद्गम होता है। वर्तमान पूछा जाए तो कोटपुतली बहरोड से इसका उद्गम होता है, ठीक है। इस नदी के किनारे जोधपुरा सभ्यता का विकास हुआ। तो जोधपुरा सभ्यता जो है दोस्तों, ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछी जाती है। जोधपुरा सभ्यता का विकास कौन सी नदी के किनारे हुआ है? तो साबी नदी के किनारे हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और ये कहाँ पर स्थित है? कोटपुतली बहरोड में स्थित है। अगर वर्तमान के हिसाब से पूछा जाए तो कोटपुतली बहरोड हो जाएगा, वरना आपको क्या आंसर करना है? जयपुर आंसर करना है, ठीक है। यह नदी कोटपुतली बहरोड खैरथल तिजारा से बहती है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए मेंथा नदी। मेंथा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो मनोहर थाना जयपुर ग्रामीण से इसका उद्गम होता है और इसका संगम सांभर झील जयपुर ग्रामीण में होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यह नदी जयपुर ग्रामीण तथा डीडवाना कुचाना में बहती हुई सांभर झील में मिल जाती है। तो दोस्तों मेंथा झील जो है ये भी आपकी सांभर झील में मिल जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। एक तो आपकी रूपनगढ़ हो गई और एक आपकी मेंथा झील हो गई, ये सांभर झील में मिलती है। और सांभर झील में सर्वाधिक लवणता लेके कौन सी नदी आती है? तो सर्वाधिक लवणता लेके भी आपकी मेंथा नदी आती है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। यानी कि सांभर झील में सर्वाधिक नमक का जमाव करने वाली नदी आपकी कौन सी हो जाएगी? मेंथा नदी हो जाएगी, ठीक है। आगे देखिए, इस नदी के किनारे लूणवा के जैन मंदिर डिडवाना कुचामन स्थित है। तो लूणवा के जैन मंदिर जो है ये आपकी मेंथा नदी के किनारे स्थित है, ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए बाणगंगा नदी। बाणगंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो बैराट की पहाड़ी कोटपुतली बहरोड से इसका उद्गम होता है। अगर कोटपुतली बहरोड आपको नहीं दिया जाए तो बैराट की पहाड़ी आपकी जयपुर में मानी जाएगी, ठीक है। बाणगंगा नदी को अर्जुन की गंगा के नाम से जाना जाता है और रुंडित सरिता के नाम से भी जाना जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अर्जुन की गंगा और रुंडित सरिता के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये बाणगंगा नदी को जाना जाता है। यह नदी पहले यमुना में मिलती थी, लेकिन अब आगे खिसक जाने के कारण नहीं मिल पाती है, इसीलिए इसे रुंडित सरिता कहते हैं। यह आपको ध्यान रखना है दोस्तों। यह नदी पहले यमुना में मिलती थी, लेकिन अब ये यमुना में नहीं मिल पाती है, इसीलिए इसे रुंडित सरिता कहा जाता है। और अर्जुन की गंगा जो है ये भी किसे कहा जाता है? बाणगंगा नदी को कहा जाता है। और अगर आपसे पूछा जाए ताला नदी किसे कहा जाता है? तो ताला नदी के नाम से भी किसे जाना जाता है दोस्तों? बाणगंगा नदी को जाना जाता है। तो लसावरी और वरा नदी के नाम से तो रूपारेल नदी को जाना जा रहा था, और ताला, अर्जुन की गंगा, रुंडी सरिता के नाम से बाणगंगा को जाना जाता है। और अगर आपसे पूछा जाए वर्णासा के नाम से किसे जाना जाता है, तो बनास नदी को जाना जाता है। वन की आशा, वर्णासा, बनास नदी को जाना जाता है। तो ये कुछ पॉइंट है जो ध्यान रखने हैं, यहीं से आपके सवाल पूछे जाते हैं। इसका प्रवाह क्षेत्र कोटपुतली, जयपुर ग्रामीण, दौसा और भरतपुर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, इसको डायग्राम के माध्यम से समझ लेते हैं दोस्तों। बैराट की पहाड़ी आपकी कोटपुतली बरोड़ में हो जाएगी, जयपुर ग्रामीण इसका अपवाह क्षेत्र हो जाएगा, फिर आपकी ये दौसा में भी जाती है, भरतपुर में भी जाती है, और अजान बांध भरतपुर में आपका बना हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है, जो कि आपका बाणगंगा नदी पर बना हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है। अजान बांध कहाँ पर हो जाएगा? आपका भरतपुर में हो जाएगा। और एक बांध है आपका जमुआ रामगढ़ बांध, ये आपका जयपुर ग्रामीण में बना हुआ है दोस्तों। तो जमुआ रामगढ़ बांध जो है ये भी आपका बाणगंगा में बना हुआ है, और अजान बांध भरतपुर जो है ये भी आपका बाणगंगा नदी पर बना हुआ है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अजान बांध आपका कहाँ पर हो जाएगा? भरतपुर में हो जाएगा, और जमुआ रामगढ़ आपका जयपुर ग्रामीण में हो जाएगा। और एक बात और आपको ध्यान रखनी है, अजान बांध में जब पानी की कमी हो जाती है दोस्तों, तो आपका पांचना बांध जो करौली में स्थित है उससे जल की आपूर्ति की जाती है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी कभी कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। ठीक है, आगे देखिए खारी नदी। खारी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो ये कुचामन से होता है, ये आपको ध्यान रखना है। इसका संगम कहाँ पर होता है? तो सांभर झील में होता है। इसका प्रवाह क्षेत्र कुचामन जयपुर ग्रामीण हो जाएगा, जो कि इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। तो खारी नदी का उद्गम कुचामन से होता है, सांभर झील में इसका संगम हो जाता है। अब सांभर झील में मिलने वाली नदियाँ कौन कौन सी है वो मैं एक बार आपको बता देता हूँ। जैसे कि ये सांभर झील है, तो सांभर झील में एक तो आपकी खारी नदी आती है, ये आपको ध्यान रखना है। एक आपकी खंडेला नदी आती है जिसका उद्गम खंडेला से होता है, और एक आपकी मेंथा नदी आती है जिसका उद्गम मनोर थाना जयपुर ग्रामीण से होता है, और एक आपकी कौन सी आती है दोस्तों, रूपनगढ़ नदी आती है जिसका उद्गम नसीराबाद पहाड़ी से होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, खारी, खंडेला, मेंथा, रूपनगढ़। ठीक है, और जो भी बातें मैंने आपको बताई इनसे रिलेटेड वो भी आपको ध्यान रखनी है। आगे देखिए कुकुंद नदी। तो कुकुंद नदी आपकी कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों कुकुंद नदी जो है इसका अपवाह क्षेत्र आपका भरतपुर में हो जाएगा, और इसका उद्गम जो है ये भी भरतपुर से होता है, ये आपको ध्यान रखना है। ये हो जाएगी आपकी कुकुंद नदी, या इसे काकुंड भी बोल देते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है, कुकुंद नदी आपकी भरतपुर में हो जाएगी। और बंद बारेठा जो बांध है वो आपका कौन सी नदी पर बना हुआ है? तो बंद बारेठा बांध जो है कुकुंद नदी पर बना हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है। बंद बारेठा बांध आपका कुकुंद नदी पर बना हुआ है। अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं वो हम देख लेते हैं, जैसे कि कुल जल ग्रहण एक क्षेत्र में पानी की मात्रा को कहा जाता है। कुल प्रवाह क्षेत्र अपवाह क्षेत्र एक नदी तथा उसकी सहायक नदियाँ होती है। तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, जैसे कि बंगाल की खाड़ी का जो प्रवाह क्षेत्र था वो कितना था दोस्तों? 23% था। मैंने आपको बताया बंगाल की खाड़ी का अपवाह क्षेत्र 23% था, अरब सागर का 17% था और आंतरिक अपवाह तंत्र का 60% है। यह आपको ध्यान रखना है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कुल जल ग्रहण क्षमता कितनी है, तो बंगाल की खाड़ी की 53% हो जाएगी, अरब सागर की 35 हो जाएगी और आंतरिक अपवाह तंत्र की 11% हो जाएगी। ये आपको ध्यान रखना है। 53, 35, 11, ये भी आपसे पूछा जा सकता है।
अब सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, जो कि काफ़ी बार एग्जाम में पूछी जाती है, कुल प्रवाह क्षेत्र और जलग्रहण क्षमता जो है ये इन नदियों की एग्जाम में जरूर पूछी जाती है। तो कुल प्रवाह क्षेत्र के मामले में चंबल का जो योगदान है वो 20.9% है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये आपका 2022 के एग्जाम में पूछा गया था, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। तो चंबल नदी का प्रवाह क्षेत्र 20.9% हो जाएगा। लूनी नदी का अपवाह क्षेत्र भी आपको ध्यान रखना है, 10.4% हो जाएगा। माही का 4.8% हो जाएगा, साबरमती का 1% है और बनास का 0.9% है। तो दोस्तों ये नदी आपको दी जाती है और यहाँ पर आरोही और अवरोही क्रम भी पूछा जाता है, तो आरोही और अवरोही क्रम भी आपको ध्यान रखना है। चंबल, लूनी, माही, साबरमती, बनास प्रवाह क्षेत्र के हिसाब से। और अगर आपसे जल ग्रहण क्षमता के हिसाब से पूछा जाए तो बनास नदी जो है इसका राजस्थान में जल ग्रहण जो है वो सबसे ज़्यादा है, 27.5% है। फिर लूनी का हो जाएगा 20.12% और चंबल का हो जाएगा 17.15% और माही का हो जाएगा 9.46%। ये आपको ध्यान रखना है। तो अगर आपसे प्रवाह क्षेत्र के हिसाब से पूछा जाए तो चंबल, लूनी, माही, साबरमती और ये 20.9, 10.4 आपको स्पेशली ध्यान रखना है, दोनों एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। और बनास और लूनी, चंबल, माही ये आपकी जलग्रहण क्षमता के हिसाब से हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, हालांकि यहाँ से सवाल एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, फिर भी एक बार देख लीजिए। बीकानेर संभाग जो है दोस्तों ये केवल आंतरिक अपवाह तंत्र रखता है, यानी इसमें केवल आंतरिक अपवाह तंत्र की नदियाँ पाई जाती है बीकानेर संभाग में। जोधपुर संभाग में आपकी आंतरिक और अरब सागर वाली दोनों पाई जाती है। पाली संभाग में केवल अरब सागर वाली पाई जाती है। तो ये आपको ध्यान रखना है, बीकानेर संभाग में ओनली आंतरिक अपवाह तंत्र की नदियाँ मिलेगी आपको, पाली में केवल आपको अरब सागर वाली मिलेगी। उदयपुर संभाग में आपको अरब सागर और बंगाल की खाड़ी वाली दोनों मिल जाएगी। अजमेर में आपको अरब सागर, बंगाल की खाड़ी और आंतरिक अपवाह तंत्र, यानी तीनों आपको किसमें मिलेगी, अजमेर संभाग में मिलेगी। और सीकर संभाग में केवल आंतरिक अपवाह तंत्र की हो जाएगी। कोटा संभाग में केवल बंगाल की खाड़ी वाली हो जाएगी। तो ये बंगाल की खाड़ी वाली आपको ध्यान रखनी है, ये आपकी केवल कोटा में हो जाएगी। और भरतपुर संभाग में आपकी आंतरिक और बंगाल की खाड़ी आ जाएगी। बांसवाड़ा संभाग में केवल अरब सागर और जयपुर संभाग में आंतरिक और बंगाल की खाड़ी। यहाँ से सवाल एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, बट फिर भी पूछा जा सकता है, तो आप इनको ध्यान रखना। अब दोस्तों इसकी पीडीएफ जो है वो मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा दूंगा। आज का ये वीडियो आप देखिए आराम से, चीज़ों को समझिए। कल मैं आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप इसका प्रिंट भी निकाल सकते हैं और प्रिंट निकाल के आप आराम से पढ़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much.